हेलो एवरीवन, आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। इसमें हम TFRI Jabalpur में आई vacancy जो कि परमानेंट पोस्ट है या कहें goverment job है, उसके बारे में बात करेंगे। ट्रॉपिकल TFRI का full form tropical forest research institute है, जो कि ICFRI का एक इंस्टीट्यूट है। ICFRI मतलब Indian council of forestry research and education. TFRI Mandla road Jabalpur पर स्थित है, madhyapradesh के अंदर। TFRI में 2019 के अंदर एक vacancy आई थी। ये जो फॉर्म अभी फिल हो रहे हैं 2022 के अंदर, ये उसी 2019 की आई vacancy का कंटिन्यूशन है। इसके अंदर जो पोस्ट है वो है एक टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट जो कि नौ है, स्टेनोग्राफर की दो पोस्ट हैं, LDC यानी कि लोअर डिवीज़न क्लर्क की नाइन पोस्ट हैं। इसके अलावा टेक्नीशियन की तीन पोस्ट है, जिसमें एक पोस्ट जो है वो इलेक्ट्रिकल की, एक पोस्ट प्लम्बर की और एक पोस्ट जो है कारपेंटर ट्रेड की है। फॉरेस्ट गार्ड की तीन पोस्ट है, साथ ही मल्टीटास्किंग स्टाफ जो की जो है सोलह पोस्ट है। जो रिक्रूटमेंट होगा वो डायरेक्ट बेसिस पर होगा। यहाँ पर से जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे, जिनकी ज्वाइनिंग होगी, वो ऑल इंडिया लेवल पर ट्रांसफ़र ले सकते हैं फ्यूचर के अंदर, उस कहीं पर भी जगह पर जहाँ पर ICFRI के इंस्टीट्यूट अवेलेबल होंगे। इसके अलावा जो एज रिलैक्सेशन दिया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग, वो अलाउ होगा। एप्लीकेशन फ़ीस जो कि नॉन रिफंडेबल है वो पाँच सौ रुपये है, प्लस आठ सौ रुपये प्रोसेसिंग फ़ीस है, जिसको सिर्फ ऑनलाइन मोड से ही फिल करना है। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के द्वारा आप फिल कर सकते हो। इसके अलावा कोई और दूसरा तरीका फ़ीस का एक्सेप्टेबल नहीं होगा। अगर किसी भी कैंडिडेट को एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो उन्हें अलग-अलग फॉर्म फिल करना पड़ेगा और हर फॉर्म की एप्लीकेशन फ़ीस और प्रोसेसिंग फ़ीस जो है वो पे करनी पड़ेगी पोस्ट के अकॉर्डिंग। आप दो पोस्ट पर फॉर्म फिल कर रहे हो तो दो पोस्ट की जो भी फीस होगी आपके अकॉर्डिंग वो आपको पे करनी है। चूँकि ये vacancy 2019 के अंदर आई थी तो उस टाइम पे कुछ कैंडिडेट स्क्रीन्ड किए गए थे जिन्हें मतलब सेलेक्ट किया गया था, तो उनकी जो लिस्ट है वो पीडीएफ के फॉर्म में आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी। ठीक है, तो वो जो स्क्रीन कैंडिडेट्स हैं वो रिटन एग्जामिनेशन के लिए एलिजिबल है, लेकिन उनको वापस से रजिस्टर करना पड़ेगा और प्रोसेसिंग फ़ीस जो है वो देनी पड़ेगी। उसके बाद ही वो रिटन एग्जामिनेशन के लिए यानी लिखित परीक्षा के लिए उनको अलाउ किया जाएगा, अदरवाइज़ नहीं किया जाएगा।
तो जिन किसी को भी अगर ये vacancy फिल करनी है तो वो एमपी ऑनलाइन के द्वारा फिल कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी information इस पो, इन पोस्ट के अकॉर्डिंग या रिक्रूटमेंट के अकॉर्डिंग चाहिए वो TFRI की साइट पर मिल जाएगी। ये जो पोस्ट आई हुई हैं, अगर इन पे जो सिलेक्शन होगा उसके अंदर जो सैलरी होगी वो सातवें केंद्रीय वेतन आयोग के द्वारा जो निर्धारित की गई है, उसके अलावा जो भी इंसेंटिव अलग से मिलते हैं वो सब कुछ मिला करके दी जाएगी। अब हम पोस्ट देख लेते हैं और उनके लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी है इन लोगों ने उसके बारे में समझ लेते हैं। तो जो टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट है कैटेगरी सेकंड, ये फील्ड जॉब हो सकती है या लैब जॉब हो सकती है। पे लेवल फाइव है इसके अंदर, टोटल नौ पोस्ट है इसमें। यहाँ पर इन्होंने बीएससी मांगा हुआ है। बीएससी जो है वो बॉटनी, जूलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी या फॉरेस्ट्री, इन चार में से किसी भी सब्जेक्ट में होनी चाहिए इंडिया किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी के अंदर से। फिर जो दूसरी पोस्ट है इनकी स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड की, जिसका पे लेवल फोर है, टोटल दो vacancy है इसकी। इसके लिए इन्होंने ट्वेल्थ क्लास का सर्टिफिकेट मांगा है। उसके अलावा स्टेनोग्राफी हिंदी या इंग्लिश के अंदर 80 वर्ड्स पर मिनट मांगे हुए हैं। इसके लिए जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होगा वो इंस्टीट्यूट के अंदर ही कंडक्ट कराया जाएगा। इसके अलावा कंप्यूटर एप्लीकेशन के अंदर इनको सर्टिफिकेट कोर्स भी चाहिए स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड के अंदर, जिसके अंदर जो टाइपिंग स्पीड है वो फाइव की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड्स होना चाहिए। तीसरी पोस्ट है वो है लोअर डिवीज़न क्लर्क, जिसको शॉर्ट में एलडीसी बोला जाता है। इसके अंदर जो पे लेवल है वो दो है और जो टोटल पोस्ट है वो नौ है। यहाँ पर भी इन्होंने ट्वेल्थ क्लास का सर्टिफिकेट मांगा है एक रिकॉग्नाइज बोर्ड से। इसके अलावा अगर मैनुअल टाइपराइटर यूज़ कर रहे हैं तो इंग्लिश के अंदर थर्टी वर्ड्स पर मिनट चाहिए और हिंदी के अंदर ट्वेंटी फाइव वर्ड्स पर मिनट चाहिए। वहीं पर अगर आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो तो जो इंग्लिश है वहाँ पे थर्टी फाइव वर्ड्स पर मिनट चाहिए और हिंदी के अंदर thirty five thirty words per minute चाहिए। चौथी पोस्ट जो है वो टेक्नीशियन की है, इसका भी पे लेवल दो है और टोटल तीन पोस्ट हैं। इसके अंदर किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैट्रिक के साथ जो है आईटीआई का सर्टिफिकेट चाहिए इनको। आईटीआई सर्टिफिकेट के साथ जो भी पोस्ट है उस उसके रिलेवेंट जो है इनको IT ITI का सर्टिफिकेट चाहिए। फिर जो पांचवी पोस्ट है वो फॉरेस्ट गार्ड की है, जो पे लेवल इसमें दो दिया हुआ है इन्होंने, टोटल पोस्ट तीन है। इसके लिए भी ट्वेल्थ क्लास का सर्टिफिकेट मांगा हुआ है, लेकिन इनकी एक कंडीशन है कि जो प्रोबेशन पीरियड है उस टाइम पर जो भी कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा उसको कम से कम जो फॉरेस्ट्री ट्रेनिंग कोर्स को पूरा करना पड़ेगा एक recognise forest guard training institute से।
तो ये जो कंडीशन है ट्रेनिंग कंप्लीट ट्रेनिंग कोर्स कंप्लीट करने की, ये प्रोबेशन पीरियड यानी कि सिलेक्शन के बाद की है। छठी पोस्ट जो है वो मल्टीटास्किंग स्टाफ की है, शॉर्ट में एमटीएस बोलते हैं। पे लेवल वन है सैलरी इसमें और टोटल नाइन पोस्ट है इसके अंदर। यहाँ पर इन्होंने दसवीं यानी कि टेंथ का सर्टिफिकेट मांगा हुआ है किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड या स्कूल से। नोटिफिकेशन में दिए गए जो पोस्ट हैं उनको बाद में बढ़ा दिया जा सकता है या कम किया जा सकता है। ये सारा कुछ जो अथॉरिटी है वो TFRI के डायरेक्टर के पास होगी। जो भी कैंडिडेट्स हैं उनको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना कंपलसरी है। इसके लिए एमपी ऑनलाइन में जो है वो लिंक खुला होगा सात फरवरी 2022 रात को साढ़े दस बजे से। जो लास्ट डेट है वो है पाँच मार्च 2022 को रात को बारह बजे तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये vacancy 2019 के अंदर आई थी तो उस टाइम पे कुछ कैंडिडेट स्क्रीन्ड हुए थे। तो ये नोटिफिकेशन कह रहा है कि जो कैंडिडेट पहले से स्क्रीन्ड है वो अपने आप को एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट पर रजिस्टर कर लें। कोई और तरीके से माध्यम से अगर वो एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करते हैं तो उसको ये एक्सेप्ट नहीं करेंगे।
5 मार्च 2022 के अकॉर्डिंग ये एज को कैलकुलेट करेंगे। प्रत्येक पोस्ट के लिए मिनिमम और मैक्सिमम एज लिमिट अलग अलग है। टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए कम से कम 21 साल की आयु पूरी कर ली होगी, लेकिन तीस थर्टी ईयर से ज़्यादा वाले नहीं भर सकते। जो स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड है वहाँ पर 18 इयर्स मिनिमम एज है, वहीं पर 27 इयर्स जो है वो अधिकतम आयु है। एलडीसी के अंदर भी 18 साल जो है वो न्यूनतम आयु है, जबकि 27 साल जो है वो अधिकतम आयु है। टेक्नीशियन के पोस्ट में भी अठारह साल न्यूनतम आयु है और 30 साल जो है वो अधिकतम आयु है। जो टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट है और टेक्नीशियन की पोस्ट है, यहाँ पर अगर आईसीएफआरआई का कोई एम्प्लॉय फॉर्म फिल करता है तो उसके लिए कोई भी एज लिमिट नहीं है। वहीं पर जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स होते हैं, वो कैंडिडेट्स जो ऑलरेडी इस डिपार्टमेंट में पहले से काम कर रहे हैं उनको पाँच साल की छूट दी गई है। फॉरेस्ट गार्ड की पोस्ट के लिए 18 वर्ष जो है न्यूनतम आयु है और 27 वर्ष अधिकतम आयु है। एमटीएस मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए 18 वर्ष न्यूनतम आयु है, जबकि 27 वर्ष जो है वो अधिकतम आयु है। कैंडिडेट्स अपने अकॉर्डिंग फॉर्म फीस जो है वो फिल कर सकते हैं। जो कि एप्लीकेशन फ़ीस है वो नॉन रिफंडेबल है 500, उसके अलावा आठ सौ रुपये प्रोसेसिंग फ़ीस है, तो टोटल थर्ट तेरह सौ रुपये जो फीस है वो पे करनी होगी।
तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है जब आप फॉर्म फिल करोगे तो आपकी जो फीस है लास्ट में आ जाएगी, आप उसके अकॉर्डिंग उसको फिल कर सकते हो, उसको पे कर सकते हो। जो पहले से स्क्रीन किए गए कैंडिडेट्स हैं 2019 के अंदर, उनको सिर्फ और सिर्फ प्रोसेसिंग फ़ीस देनी है, एप्लीकेशन फ़ीस अब नहीं देनी है। जो रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है, लिखित परीक्षा होगी, उसके लिए जो सेंटर डेट वगैरह है वो उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो वेबसाइट पर आती रहेगी। इसके लिए आप रेगुलर वेबसाइट चेक करते रहना।
जो एग्ज़ाम है वो रिटन होगा और प्रत्येक पोस्ट के लिए सिलेबस दिया हुआ है साइट के अंदर। जो क्वेश्चन पेपर होगा वो बाइलिंगुअल होगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों आएगा क्वेश्चन पेपर के अंदर। टोटल 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, उसमें से जो मार्क्स प्रत्येक क्वेश्चन एक मार्क का होगा, तो टोटल पेपर जो है वो 100 मार्क का होगा। प्रत्येक पोस्ट के लिए जो एमसीक्यूज़ हैं वो 100 क्वेश्चन होंगे, तो 100 मार्क्स होंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन का एक मार्क है। तो अगर आप सही आंसर देते हो तो आपको एक नंबर मिलेंगे, अगर आप गलत देते हो तो आपका वन थर्ड जो है नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी, यानी कि point three three percent marks आपके कम हो जाएंगे। जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो कि आपको कितने मार्क्स लेकर के आने हैं। जो डेट और टाइम है एग्ज़ाम का वो ICFRI या एमपी ऑनलाइन की साइट पर आपको बाद में इन्फॉर्म करेंगे। ये
Stenographer grade second, lower division clerk, forest guard और टेक्नीशियन की पोस्ट पर जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनको बाद में स्टेनोग्राफी टेस्ट या फिजिकल टेस्ट के लिए इन्फॉर्म किया जाएगा, बुलाया जाएगा। जो फॉरेस्ट गार्ड पोस्ट है उसके लिए जो मेल कैंडिडेट्स होंगे उनको जो है पैदल चलना होगा चार घंटे में 25 किलोमीटर। उनकी जो हाइट है वो 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए और जो चेस्ट है विदाउट एक्सपेंशन 79 सेंटीमीटर और विथ एक्सपेंशन 84 सेंटीमीटर मांगा इन्होंने। वहीं पर जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए जो पैदल चलने यानी फिजिकल टेस्ट रखा है वो चार घंटे में 14 किलोमीटर चलना है, हाइट 150 सेंटीमीटर मांगा है। वहीं पर जो चेस्ट है वो विदाउट एक्सपेंशन 74 सेंटीमीटर जबकि विथ एक्सपेंशन 79 सेंटीमीटर मांगा है। जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो रिटन एग्ज़ाम के बेस पर होगा। इसके अंदर जो कैंडिडेट्स हैं वो रिटन एग्ज़ाम में आए मार्क्स के अकॉर्डिंग शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे। मतलब मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स इन्होंने डिसाइड किया हुआ है, वो मार्क्स आते हैं तो उसके अकॉर्डिंग ये सिलेक्शन करेंगे आगे। काफ़ी अच्छी vacancy है ये। इसमें अगर आप क्वालिफाइंग हो, आपके जो क्वालिफिकेशन है वो मैच कर रही है आपके रेलेवेंट पोस्ट के साथ, तो फॉर्म को ज़रूर फिल करिएगा। सिलेबस के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना, आप TFRI search करना गूगल के अंदर। जैसे ही आप TFRI search करोगे
ये TFRI की ऑफिशियल वेबसाइट है। इसके बाद रिक्रूटमेंट के अंदर जाना, रिक्रूटमेंट के बाद डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के अंदर जाना और डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में जाते ही आपको ये सिलेबस दिख जाएंगे आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, या तो आप अपना सिलेबस देख सकते हो। फॉर्म ज़रूर फिल करिएगा अगर आप क्वालिफाइंग हो, क्योंकि जितना ज़्यादा हम फॉर्म फिल करते हैं तो कहीं ना कहीं सिलेक्शन के चांसेस हमारे बढ़ते रहते हैं। तो ऑल द बेस्ट गाइज, जो भी फॉर्म भरिएगा, एग्ज़ाम दीजिएगा अच्छे से। All the very best, thank you.